नमस्कार साथियों, Bound To Education माने तोहरे के सबके स्वागत है। मैं बीरबल आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इस नए वीडियो में। आज हम लोग panchpargania का जो MCQ का हम लोगों ने सीरीज शुरू किया था उसको आगे बढ़ाते हुए आगे के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे। इससे पहले मैं आपको जिक्र कर देता हूं कि 1 से 150 तक के प्रश्नों को हम लोगों ने पहले ही डील कर चुका है। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, या फिर आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर भी देख सकते हैं। वहाँ पे panchpargania language का एक अलग ही प्लेलिस्ट मैंने बना दिया है ताकि आपको वीडियोस को ढूंढने में परेशानी ना हो। हम लोग विशेष रूप से panchpargania language पर फोकस कर रहे हैं क्योंकि कोई भी यूट्यूब चैनल अभी तक मैंने नहीं देखा है जिसमें panchpargania language को सिलेबस के हिसाब से और डिटेल में पढ़ाता है। ठीक है, तो मुझे लगा कि स्टूडेंट को ये ज़रूरत है, इसीलिए हम लोग इसे डिटेल में पढ़ रहे हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं आज के वीडियो का, पुष्पिठा एकटा है के कविता संग्रह, निबंध संग्रह, कहानी संग्रह या फिर आत्मकथा। पुष्पिठा एक क्या है? जो पुष्पिठा रचना की गई थी परमानंद महतो के द्वारा, ये एक प्रकार का क्या है? ये कहानी संग्रह है, याद रखेंगे। ये बहुत ही प्रचलित कहानी संग्रह है और jharkhand में जो भी परीक्षाएं आज तक हुई है और जिसमें रीजनल लैंग्वेज के रूप में panchpargania होते थे, कोई भी ऐसा परीक्षा नहीं था जिसमें कि पुष्पिठा से प्रश्न नहीं बने हैं। तो ये बहुत ही अधिक इंपॉर्टेंट है। इस कहानी को मैं नेक्स्ट क्लास में डील कर दूंगा ताकि आपको पूरी तरह से क्लियर हो पाए और परीक्षा में किसी भी प्रकार का प्रश्न इस चैप्टर से बने आपको परेशानी ना हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 152। पुष्पिठा कहानी संग्रह माने एक कोईटा कहानी आए। ठीक है, पुष्पिठा जो कहानी संग्रह है उसमें कितना कहानी है? 3टा, 5टा, 8टा या फिर 12टा। तो याद रखेंगे पुष्पिठा किताब में टोटल 8 कहानी है और आठों कहानी बहुत अधिक महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर 153 है, पुष्पिठा कहानी माने कौन दयनीय स्थिति देखे पाइला? पुष्पिठा जो कहानी है उसमें कौन सा दयनीय स्थिति देखा जाता है? भ्रष्टाचार, गरीबी, अंधविश्वास, बेरोजगारी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन खो, गरीबी। पुष्पिठा कहानी संग्रह के प्रकाशन साल है के? पुष्पिठा किस साल में प्रकाशन किया गया था? 2008, 2010, 2012, 2015। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन खो, 2010। याद रखेंगे पुष्पिठा 2010 में प्रकाशित हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 155, आंधी कोहनी के को रचना है के? परमानंद महतो, सहोदर खंडित, राजकिशोर सिंह या फिर यशोदा देवी। तो इसे भी याद रखेंगे परमानंद महतो के द्वारा लिखा गया था क्योंकि ये पुष्पिठा किताब का ही एक कहानी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 156। दहेज जैसन सामाजिक बुराई के ऊपरे प्रहार कौन कहानी माहने करल जाया है? तो दहेज जैसा सामाजिक बुराई का प्रहार किस कहानी के द्वारा किया गया है? ठीक है, इसको आपको बताना है। बेटी छुआ, बोखी डाइन, आंधी या फिर पोरास और सिमर फूलेक सुगंध। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन गो, पोरास और सिमर फूलेक सुगंध में सामाजिक बुराई जैसे कि होती है दहेज, उसका खंडन किया गया है। तो इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 157। डाइन बिसाहीन विषयक कहानी है के? तो डाइन बिसाहीन, डाइन से संबंधित कौन सा कहानी है? बोखी डाइन, आंधी, कांड, पुष्पीठा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन को, अर्थात की बोखी डाइन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 158। आंधी बेटी छुआ के ऊपर आधारित कहानी का है के? आंधी बेटी छुआ के ऊपर में आधारित कौन सा कहानी है? बोखी डाइन, कांड, आंधी, डाइन, बिसाही। तो इसका भी करेक्ट आंसर हो जाएगा आंधी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, चामरा और फागनी कौन कहानी माहने आहोय? पुष्पीठा, आंधी, पोलास के फूल या फिर कांड। तो चामरा और फागनी ये दोनों का उल्लेख होता है पुष्पीठा में। ठीक है, पुष्पीठा के पात्र हैं दोनों, तो इसे याद रखेंगे। डिटेल में हम लोग जब कहानी पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 160। एतवारी कौन कहानी के बेटी छुआ पात्र है के? बेटी, कांड, आंधी, बोखी डाइन। तो एतवारी कौन कहानी के बेटी छुआ पात्र है के? कौन कहानी का पात्र है? बेटी, कांड, आंधी या फिर बोखी डाइन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन को, अर्थात की बेटी। तो 160 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन को। 161 है, एतवारी अपन पढ़ाई कौन विषय माहने कर रहे? एतवारी अपनी पढ़ाई करती है वो किस विषय में करती है? कानून, मास्टर, मेडिकल या फिर अनपढ़। तो एतवारी अपना पढ़ाई मेडिकल विषय में करती है, याद रखेंगे मेडिकल की वो पढ़ाई करती है। प्रीतम केकोर उपनाम है के? प्रीतम जो उपनाम दिया गया था वो किस राइटर को दिया गया था? संतोष साहू, सृष्टिधर महतो, परमानंद महतो या फिर चंद्रमोहन महतो। तो याद रखेंगे संतोष साहू को ही प्रीतम के नाम से जाना जाता है। तो 162 का करेक्ट आंसर जो होगा वो ऑप्शन को हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 163। पोलास के फूल किताब रचना के कौन रूप है के? नाटक, कहानी, उपन्यास या फिर कविता संग्रह। तो पोलास के फूल जो है वो उपन्यास है, इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पोलास के फूल उपन्यास के रचनाकार के है के? संतोष साहू जिसे प्रीतम कहा जाता है, सृष्टिधर महतो, परमानंद महतो या फिर दीनबंधु महतो। पोलास के फूल जो उपन्यास है उसका रचना किसके द्वारा किया गया है? याद रखेंगे ऑप्शन को इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा संतोष कुमार प्रीतम।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 165, मिस सुनीता केर स्वयंवर कहानी के लिखे आए हैं। मिस सुनीता केर स्वयंवर किसके द्वारा लिखा गया है? रामदयाल मुंडा, संतोष साहू, चंद्रमोहन महतो या फिर परमानंद महतो। तो याद रखेंगे 165 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन खो, अर्थात कि संतोष साहू। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 166, जदि एसन होतक होले का होतक केसन कहानी है के? एक कहानी है जदि एसन होतक होले का होतक, तो ये किस प्रकार का कहानी है? ढांगा, खाटो, सरल या फिर मध्यम। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन को ढांगा। ठीक है, तो 166 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन खो। नेक्स्ट क्वेश्चन है Panchpargania भाषा के उत्पत्ति और विकास लेख केर रचनाकार है के? Panchpargania भाषा के उत्पत्ति और विकास लेख का रचनाकार कौन है? चंद्रमोहन महतो, संतोष साहू, सुचित्र महतो या फिर करमचंद आहिर। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, याद रखेंगे ऑप्शन घो, अर्थात कि करमचंद आहिर। Panchpargania भाषा के उत्पत्ति लिखा गया था करमचंद आहिर के द्वारा, इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 168, बड़का गोड़ेक बोर्निमा के रचनाकार के है के? चंद्रमोहन महतो, अनंत महतो, सुचित्रा महतो या फिर परमानंद महतो। तो क्वेश्चन नंबर 168 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन को, अर्थात कि चंद्रमोहन महतो के द्वारा बड़का गोड़ेक बोर्निमा लिखा गया था। Panchpargania स्वर कोकिला के के कहल जायला? Panchpargania में स्वर कोकिला का उपनाम किसे दिया जाता है? चिंतामणि, पागली, विदुमणि या फिर बुटन देवी। तो क्वेश्चन नंबर 168 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन घ, बुटन देवी बहुत अधिक प्रचलित थी। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 170, पंचपरगना केर औरत माहने कौन जायगा ना लगे? सिल्ली, बुंडू, सोनाहातू या फिर राहे। तो Panchpargania के अर्थ में किस जायगा को नहीं लिया जाता, इसमें ना कहा गया है। तो क्वेश्चन नंबर 170 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन गो, अर्थात कि सोनाहातू, क्योंकि सिल्ली भी आता है, शिबू बारात में आप लोग देखेंगे सिल्ली भी आता है, बुंडू भी आता है और राहे भी आता है। ठीक है, इसमें सोनाहातू नहीं आता है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सोनाहातू। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं क्वेश्चन नंबर 171, पंचपरगना के औरत है के? Panchpargania का क्या अर्थ है? आप अगर शिबू बारात शब्द को देखेंगे तो उसमें आपको पता चलेगा कि 171 का जो करेक्ट आंसर है वो को हो जाएगा, जिसमें सिल्ली, बुंडू, बारेंदा, तमाड़ और राहे आता है। पिछले वीडियो में मैंने गलती से राहे की जगह रणगांव बोल दिया था, तो इसे सुधार लीजिएगा। Panchpargania में 5 परगना आता है, कौन कौन सा है? सिल्ली, बुंडू, बारेंदा, तमाड़ और राहे। क्वेश्चन नंबर 172 है, मेसा कोसा भाग 2 के प्रकाशन कबे होलोक? तो मेसा कोसा जो भाग 2 है उसका प्रकाशन कब हुआ था? 2005, 2007, 2009 या फिर 2010। तो क्वेश्चन नंबर 172 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन को, अर्थात कि 2005 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं क्वेश्चन नंबर 173, Panchpargania काइब जात्रा एकटा रूपरेखा लेख के लिख आहोय। एकटा रूपरेखा जो है panchpargania काइब यात्रा का वो किसके द्वारा लिखा गया है? परमानंद महतो, रामदयाल मुंडा, दीनबंधु महतो या फिर चंद्रमोहन महतो। तो 173 का करेक्ट आंसर हो जाएगा, याद रखेंगे ऑप्शन को, अर्थात कि परमानंद महतो के द्वारा लिखा गया है। हुंडरू जलप्रपात कहाँ है? गेतलसूद, तेमारा, कांची या फिर खूंटी। तो याद रखेंगे हुंडरू जलप्रपात कहाँ स्थित है? गेतलसूद, ठीक है, तो इसे याद रखेंगे। एक्चुअली ये गेतलसूद डैम के बाद नीचे तरफ बनता है, इसीलिए इसका आंसर गेतलसूद होगा, ठीक है। और ये याद रखेंगे सुवर्णरेखा नदी पर बनता है, ये भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 175, पंचपरगना कौन नेता jharkhand के उप मुख्यमंत्री बन है? सुदेश महतो, रमेश सिंह मुंडा, ललित महतो या फिर अमित महतो। तो 175 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन को, अर्थात कि सुदेश महतो जो है ये jharkhand के उप मुख्यमंत्री बने हैं। सोना टुंगरी कहाँ है? राहे, सिल्ली, परासी या फिर बुंडू। तो क्वेश्चन नंबर 176 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन को, अर्थात कि परासी। सोना टुंगरी कहाँ स्थित है? परासी में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 177, पोइता के पिंधेला कोयरी, नावा, कुर्मी या फिर बाबन। पोइता कौन पहनते हैं? तो 177 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन को बाबन। नेक्स्ट क्वेश्चन है पंचपरगना गांधी के के कहल जाएला। ये क्वेश्चन बहुत अधिक रिपीट करता है, ठीक है। Panchpargania का गांधी किसे कहा जाता है? राजकिशोर सिंह, श्यामपद महादानी, परमानंद महतो या फिर करमचंद आहिर। तो 178 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन घो, अर्थात कि करमचंद आहिर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 179, करमचंद आहिर के पंचपरगना गांधी के कोई आहोई। करमचंद आहिर जो थे इनको पंचपरगना का गांधी किन्होंने कहा था? राजकिशोर साहू, श्यामपद महादानी, राजकिशोर सिंह या फिर दीनबंधु महतो। तो 179 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन को, अर्थात कि राजकिशोर सिंह के द्वारा कहा गया था करमचंद आहिर को पंचपरगना गांधी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 180, डॉक्टर करमचंद आहिर के सफदर हाशमी पुरस्कार कौन बछरे मिल रहे? तो डॉक्टर करमचंद आहिर को सफदर हाशमी पुरस्कार किस साल मिला था ये आपको बताना है। 2000 ईस्वी, 2003, 2005 या फिर 2010। तो 180 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन खो, अर्थात कि 2003 में मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं क्वेश्चन नंबर 181, डॉक्टर करमचंद आहिर केर PhD शोध कौन विषय माने कोयर आहोय? Panchpargania भाषा के विकास, Panchpargania लोक साहित्य, Panchpargania भाषा का व्याकरणिक अध्ययन या फिर पंचपरगनिया लोकगीत। तो 188 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन गो, अर्थात कि Panchpargania भाषा का व्याकरणिक अध्ययन। इसी के लिए ये PhD इस विषय में किए थे। और पंचपरगनिया याद रखेंगे, पंचपरगनिया का जो लिपि है झाड़ लिपि, वो भी डॉक्टर करमचंद आहिर के द्वारा बनाया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 182, आदर्श टुसु संगीत के रचनाकार के है के? डॉक्टर करमचंद आहिर, जगन्नाथ महतो, संतोष साहू या फिर परमानंद महतो। तो आदर्श टुसु संगीत इसका जो रचनाकार है ये हो जाएगा डॉक्टर करमचंद आहिर, याद रखेंगे ऑप्शन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है 183, बिना बापेक छुआ कहानी लिखोया के है के? बिना बापेक छुआ एक कहानी है, ये किसके द्वारा लिखा गया है? करमचंद आहिर, राजकिशोर सिंह, दीनबंधु महतो या फिर परमानंद महतो। तो याद रखेंगे 183 का करेक्ट आंसर हो जाएगा परमानंद महतो के द्वारा ये कहानी लिखा गया है बिना बापेक छुआ। परमानंद महतो के कहानी से बहुत अधिक प्रश्न बनते हैं, इसीलिए परमानंद महतो के जितने भी कहानी है उन सभी को पढ़ना आवश्यक है। क्वेश्चन नंबर 184 है, बीजो बोहिन केर बिलाप केर संकलनकर्ता के है के? बीजो बोहिन केर बिलाप इनके संकलनकर्ता कौन है? मोगन सिंह मुंडा, श्यामपद महादानी, टुल्लू नायक या फिर भागीरथ माझी। तो 184 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन को मोगन सिंह मुंडा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, panchpargania भाषा शिक्षक प्रशिक्षण एवं शोध संस्थान कहाँ है? panchpargania भाषा शिक्षण प्रशिक्षण संस्थान कहाँ पे है? चंदनडी, मोगनडी, रेलाडी या फिर रायडी। तो याद रखेंगे 185 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन को अर्थात की चंदनडी। चंदनडी में panchpargania भाषा शिक्षण प्रशिक्षण एवं शोध संस्थान उपस्थित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 186, panchpargania भाषा शिक्षक प्रशिक्षण एवं शोध संस्थान की स्थापना कब हो रहे है? panchpargania भाषा शिक्षक प्रशिक्षण एवं शोध संस्थान का स्थापना कब हुआ था? 2001, 2003, 2005 या फिर 2007। तो याद रखेंगे 186 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन को अर्थात कि 2001 में इसका स्थापना किया गया था। panchpargania भाषा विकास केंद्रीय समिति की स्थापना कहाँ हो रही है? panchpargania भाषा विकास केंद्रीय समिति का स्थापना कहाँ हुआ था? बुंडू, राहे, सिल्ली या फिर तमाड़। तो 187 का करेक्ट आंसर हो जाएगा बुंडू में इसका स्थापना हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, panchpargania भाषा विकास केंद्रीय समिति की स्थापना कब हो रहा है? panchpargania भाषा विकास केंद्रीय विकास समिति का स्थापना कब हुआ था? 1980, 1982, 1985 या फिर 1990। तो 188 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन को अर्थात कि 1982 में panchpargania भाषा विकास केंद्रीय समिति का स्थापना हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 189, झूरी झांटा गीत 1 के संकलनकर्ता के है के? झूरी झांटा गीत 1 का संकलन किनके द्वारा किया गया था? करमचंद आहिर, योगेंद्र आहिर, राधा आहिर या फिर जयराम। तो याद रखेंगे 189 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन को अर्थात कि करमचंद आहिर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झूरी झांटा गीत 2 के संकलनकर्ता के है के? करमचंद आहिर, बंशीधर महतो, निरंजन लोहरा या फिर अमित महतो। तो याद रखेंगे 198 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन गो अर्थात कि निरंजन लोहरा।
झूरी झांटा गीत 1 का संकलनकर्ता याद रखेंगे करमचंद आहिर। झूरी झांटा गीत ऑप्शन 2 का याद रखेंगे संकलनकर्ता निरंजन लोहरा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 191। ठीक है, तो 191 जो क्वेश्चन है उसमें देखते हैं दोसाई गीत के संकलनकर्ता के है के। दोसाई गीत का जो संकलन करता है वो कौन है? राधा अहिर, जयराम, बंशीधर महतो या फिर मुचीराम महतो। तो क्वेश्चन नंबर 191 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन को, अर्थात की राधा अहिर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 192 है, बिहा गीत के संकलनकर्ता के है कोई? बिहा गीत किसके द्वारा संकलन किया गया था? बिमला देवी, संतोती देवी पागली या फिर बिमला देवी और संतोती देवी दुई। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन घ हो जाएगा, बिमला देवी और संतोती देवी दुई। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 193, आइज करू राजा सत्यर पालन के रचनाकार है कोई? नरोत्तम सिंह, निरंजन लोहरा, जयराम, बंशीधर महतो। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन को नरोत्तम सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, jharkhand वंदना के रचना है के को रचना है के? शक्तिधर अधिकारी, चंद्र सिंह मुंडा, लंबोदर महतो या फिर करमचंद आहिर। तो याद रखेंगे jharkhand वंदना जो लिखा गया था ये करमचंद आहिर के द्वारा लिखा गया था, इसीलिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जागरण गीत के रचनाकार के है के? करमचंद आहिर, बंशीधर महतो, राजकिशोर सिंह या फिर मनोरंजन मुखर्जी। तो याद रखेंगे जागरण गीत करमचंद आहिर के द्वारा लिखा गया था। जुलूम कैसन रचना है कि जुलूम किस प्रकार का रचना है? कविता, नाटक, गीत या फिर कहानी। तो याद रखेंगे नाटक है जुलूम। जुलूम नाटक के रचनाकार के है के? चंद्रमोहन महतो, परमानंद महतो या फिर सृष्टिधर महतो। तो याद रखेंगे जुलूम जो नाटक है ये सृष्टिधर महतो के द्वारा लिखा गया था। नोवा जिंदगी के को रचना है के? चंद्रमोहन महतो, परमानंद महतो, सृष्टिधर महतो या फिर संतोष साहू। तो 198 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन को चंद्रमोहन महतो के द्वारा नोवा जिंदगी लिखा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 199, एक टीका सिंदूर रचना के लिख आहे? दुखरन नायक, रामदयाल मुंडा, सृष्टिधर महतो या फिर दीनबंधु महतो। तो ये जो रचना है एक टीका सिंदूर, ये याद रखेंगे ये रचना की गई थी सृष्टिधर महतो के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है और आज के इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन होगा, बिष्टु काका कोहनी के रचनाकार के है के? परमानंद महतो, हरदयाल पांडे, करमचंद महतो या फिर अनंत महतो। तो याद रखेंगे बिष्टु काका परमानंद महतो के द्वारा लिखा गया था। तो आज हम लोग इस वीडियो में 151 से 200 तक टोटल 50 प्रश्नों को डील किया। इससे पहले के वीडियोस आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे या फिर आप प्लेलिस्ट में जाकर भी देख सकते हैं, वे भी बहुत अधिक इंपॉर्टेंट है, इसीलिए उन्हें भी जरूर देखें। अगले वीडियो में हम लोग फिर मिलेंगे। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है और आप jharkhand से संबंधित क्षेत्रीय लैंग्वेज की तैयारी करना चाहते हैं तो इस चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर दे और विभिन्न प्रकार के वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन करें। धन्यवाद।